तो बोलिए ना, जो कुत्ता को घी नहीं पचता है, फिर लड्डू बांटे हैं, अब फिर जेल जाना पड़ेगा। लेकिन सारी दुनिया जानती है कि कुत्ता वफादार होता है और कुत्ता चोर को देख करके ही भुगता है।
Bihar की राजनीति में पिछले दो दिनों से लड्डू को लेकर संग्राम छिड़ा हुआ है। आपको बता दें कि लैंड फॉर जॉब स्कैम में लालू राबड़ी समेत सभी 16 आरोपियों को बेल मिलने के बाद राजद की तरफ से विधानसभा में BJP के नेताओं को जबरन लड्डू खिलाया जा रहा है। आपको बता दें कि BJP ने जब लड्डू खाने से मना किया तो राजद ने साफ कह दिया कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता है। अब BJP ने इसको लेकर राजद पर तीखा प्रहार किया है। BJP एमएलए हरिभूषण बचौल ने कहा है कि सारी दुनिया इस बात को जानती है कि कुत्ते वफादार होते हैं और वे चोर को देखकर भौंकते हैं। आपको बता दें कि उन्होंने आगे कहा कि जो चोर है उन्हें देखकर कुत्ते तो भौंकेंगे ही। राजद के नेता समन और बेल पर हैं, उनके पिता जेल की यात्रा कर रहे हैं। हेल्थ ग्राउंड पर बेल मिला है और घूम घूम कर लड्डू बांट रहे हैं। इससे पहले भी बेल मिलने पर हाथी पर चढ़कर आए थे और बाद में तीन साल का जेल काटना पड़ा। आगे उन्होंने कहा कि भले ही बेल मिल गया है लेकिन फिर से उन्हें जेल जाना पड़ेगा। मूछ भी नहीं आई थी और इतना संपत्ति के मालिक बन गए, अब जवाब देने में परेशानी क्यों हो रही है। बचाल ने कहा कि अभी भी वक्त है, Tejashwi Yadav माफी मांग लें, नहीं तो उनकी राजनीति खत्म हो जाएगी। दरअसल आपको बता दें कि रेलवे में नौकरी के बदले जमीन रजिस्ट्री कराने के मामले में तत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद, उनकी पत्नी पूर्व cm राबड़ी देवी और बेटी मीसा भारती समेत इस स्कैम से जुड़े कुल 16 आरोपियों की बुधवार को दिल्ली स्थित सीबीआई की स्पेशल कोर्ट में पेशी हुई थी। कोर्ट ने लालू परिवार को राहत देते हुए पचास हजार के नीचे मुचलके पर सभी आरोपियों को बेल दे दिया था। आपको बता दें कि बेल मिलने के बाद पटना में राजद नेताओं में भारी खुशी देखी गई और खुशी के कारण लड्डू बांटे गए थे। उधर दूसरी तरफ BJP विधायक लखेंद्र पासवान के विधानसभा की कार्यवाही से निलंबन के बाद सभी BJP विधायक सदन के बाहर धरना पर बैठे थे। इसी बीच राजद के कुछ विधायक लड्डू लेकर पहुंच गए और BJP विधायकों के मना करने के बावजूद भी उन्हें जबरन लड्डू खिलाने की कोशिश करने लगे। BJP विधायकों ने इस मुद्दे को विधानसभा के भीतर भी उठाया था। आपको बता दें कि स्पीकर के मना करने के बावजूद राजद के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर पूछा गया कि क्या शुद्ध देसी घी के लड्डू कुत्ते पचा सकते हैं। उसके बाद से इस मामले में विवाद शुरू हो गया है। अब एक तरफ जहां इस ट्वीट की निंदा की जा रही है, ऐसा कहा जा रहा है कि किसी भी पार्टी के ऑफिशियल वेबसाइट से या फिर ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस तरह की आपत्तिजनक बातें शोभा नहीं देती है। वहीं BJP की तरफ से लगातार इसको लेकर कटाक्ष किया जा रहा है। सदन में भी इस मामले को उठाया गया कि इस ट्वीट के बारे में राजद साफ करे कि आखिर वह कुत्ता किसको कहना चाहती है। वहीं अब इस मामले को लेकर BJP के फायर ब्रांड नेता haribhushanthakur बचौल ने कहा है कि कुत्ते वफादार होते हैं और चोर को देखकर भौंकने लगते हैं।
साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि, कि इस जमानत से लालू परिवार को खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि उन पर आगे कार्रवाई भी हो सकती है। तो फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहें The India Top.
तो बोलिए ना, जो कुत्ता को घी नहीं पचता है, लेकिन सारी दुनिया जानती है कि कुत्ता वफादार होता है और कुत्ता चोर को देख करके ही भुगता है। तो चोर है तो भूखेंगे ही हम लोग। और समन पर है, बेल पर है, कुछ बोलने का राइट है। पिताजी जेल से घूम करके आए हैं, फिर हेल्थ ग्राउंड पर बेल मिला है, लड्डू बांट रहे हैं। हाथी पर चढ़ के आए थे और उसमें तीन साल काट करके आए हैं, फिर लड्डू बांटे हैं, फिर जेल जाना पड़ेगा।